आज की क्लास हम स्टार्ट करेंगे बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन इन मेडिसिन से बेटा, कि बायोटेक्नोलॉजी की मेडिसिन में क्या इंपॉर्टेंस है। बायोटेक्नोलॉजी की एग्रीकल्चर में इंपॉर्टेंस हम पढ़ चुके हैं, तो ध्यान से देखें। तो एक्चुअल में बायोटेक्नोलॉजी हमारी हेल्प कहाँ करती है, सबसे पहले ध्यान रखना। दो वर्ड्स यहाँ पे आते हैं, दोनों वर्ड्स में आपका डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। एक तो वर्ड हम यूज करते हैं थेरापेटिक, एक वर्ड हम यूज करते हैं फार्मास्यूटिकल। क्या वर्ड यूज करते हैं? फार्मास्यूटिकल। दोनों वर्ड्स में क्या डिफरेंस होता है? फार्मास्यूटिकल वर्ड का मतलब होता है कि यहाँ पे हम ऐसी चीजों की प्रोडक्शन कराएंगे जिनकी कोई मेडिसिनल इंपॉर्टेंस होती है, ठीक है। और थेरापेटिक इसी का ही एक पार्ट है जिसमें हम ऐसी चीजों की बात करते हैं जो किसी डिजीज के ट्रीटमेंट में काम आती हैं। किसमें काम आती है? डिजीज के ट्रीटमेंट में काम आती है। थेरेपी, थेरापेटिक मतलब एक पर्टिकुलर डिजीज के ट्रीटमेंट में काम आती है। फार्मास्यूटिकल की भी हालांकि मेडिसिनल इंपॉर्टेंस होती है, लेकिन जैसे कि हम कैलमैक खा रहे हैं, कैल्शियम मैग्नीशियम खा रहे हैं, फॉलिक एसिड ले रहे हैं, तो यहाँ पे तो हम उनको भी इंक्लूड कर लेते हैं, लेकिन थेरापेटिक्स में उन्हें ड्रग्स या मेडिसिन्स को रखा जाता है जिनकी किसी डिजीज के ट्रीटमेंट में काम आने की पॉसिबिलिटी रहती है, ठीक है। तो बायोटेक्नोलॉजी हम क्यों यूज करते हैं बेटा? हम इनकी प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं। हालांकि इनको हम केमिकल फॉर्मुलेशन से भी प्रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन बायोटेक्नोलॉजी हमारी कैसे हेल्प करती है? एक तो बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से हम इनकी मास प्रोडक्शन कराते हैं, लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन कराते हैं, कम टाइम में ज्यादा प्रोडक्शन हम करा लेते हैं। किसकी हेल्प से बेटा? बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से हम इनकी मास प्रोडक्शन करा पाएंगे। दूसरा इंपॉर्टेंस क्या है बायोटेक्नोलॉजी का, कि नॉर्मल किसी और मेथड से अगर हम इनकी प्रोडक्शन करा रहे हैं तो मे बी वो इतनी ज़्यादा इफेक्टिव ना हो, इतनी ज़्यादा सेफ ना हो, साइड इफेक्ट उनके आते हो, लेकिन बायोटेक्नोलॉजी से अगर हम इनकी प्रोडक्शन कराते हैं तो they are safe and more effective. Safe होती हैं और ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं। सेफ होने का मतलब क्या है, ये मैं आपको डिफरेंस बता देती हूँ, ठीक है, कि नॉर्मली जो हम थेरापेटिक ड्रग्स बनाते हैं वो क्या करती हैं बेटा, अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स को जनरेट करती हैं। किसको जनरेट करती हैं? Unwanted immunological response.
जैसे कि मान लो हमने इनकी प्रोडक्शन करा दी, किसी एनिमल में करा दी। अब एनिमल में हम उस चीज को प्रोड्यूस तो करा रहे हैं, लेकिन जब उस चीज को एनिमल सोर्स में या नॉन ह्यूमन सोर्स में हमने उनको प्रोड्यूस कराया और ह्यूमन को कंज्यूम करा दिया, तो उनमें अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स आते हैं, जैसे कि एलर्जी हो जाना, ठीक है, कोई साइड इफेक्ट आ जाना, तो ये होते हैं अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स, ठीक है। लेकिन अगर इन्हीं को हम बायोटेक की हेल्प से बनाते हैं तो फिर क्या होता है बेटा, they do not induce unwanted immunological response. जैसे कि हम इंसुलिन की बात करें, ह्यूमन के लिए इंसुलिन की प्रोडक्शन हमें करनी है क्योंकि इंसुलिन डायबिटीज को कंट्रोल करता है। तो एक तो इंसुलिन की प्रोडक्शन हम कराएँ नॉन ह्यूमन सोर्स में, तो उससे क्या आएँगे, हालाँकि ह्यूमन के जीन को हमने एनिमल्स में एक्सप्रेस करा दिया, लेकिन उसको जब हम ह्यूमन को देते हैं तो कुछ साइड इफेक्ट निकल के आते हैं, एलर्जिक रिएक्शन सामने आती है। तो इसका मतलब अगर हमने उसको किसी दूसरे नॉन ह्यूमन सोर्स में प्रोड्यूस कराया तो अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स आ रहे हैं, लेकिन अगर हम उसको प्रोड्यूस कराएँ बायोटेक की हेल्प से तो वो अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स प्रोड्यूस नहीं करते हैं। अभी तक मार्केट में अगर हम देखें तो थर्टी रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक ड्रग्स ऐसी हैं जिनको ह्यूमन कंजम्पशन के लिए अप्रूवल मिला है। ये क्वेश्चन बन सकता है एक नंबर में। थर्टी रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक्स ऐसी हैं which have been approved for human use, जिसको ह्यूमन यूज के लिए क्या दी मिल गया है बेटा, अप्रूवल मिल चुका है, दे आर अप्रूव्ड। लेकिन इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर सिर्फ आपको ट्वेल्व देखने को मिलेंगी। In India twelve are presently marketed. हालाँकि वर्ल्ड में थर्टी थेरेपेटिक ड्रग्स को ह्यूमन यूज के लिए अप्रूवल मिल चुकी है, लेकिन इंडियन मार्केट में आपको सिर्फ कितनी मिलेंगी, ट्वेल्व। अभी तक बाकी थेरेपेटिक ड्रग की इंडिया के अंदर मार्केटिंग पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये तो जर्नल इंट्रोडक्शन था कि मेडिसिन में हम बायोटेक्नोलॉजी को क्यों यूज कर रहे हैं। तो एक तो थेरापेटिक और फार्मास्यूटिकल्स को बनाने में हम यूज करते हैं। दूसरा हम किस लिए यूज करते हैं बेटा, जीन थेरेपी।
ये भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, जीन थेरेपी। और तीसरा आती है इसकी एप्लीकेशन बेटा आपका मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस, कि मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में हमें इसको यूज करना है, ठीक है, किसमें यूज करना है, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में यूज करना है। तो ये तीन एप्लीकेशंस हैं जिनको हमें स्टडी करना है कि मेडिसिन में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो थेरापेटिक्स और फार्मास्यूटिकल्स में तो आपकी एनसीईआरटी ने एक एप्लीकेशन दी है जिसको हम कह रहे हैं जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन के प्रोडक्शन करना। तो सबसे मेन पार्ट हम शुरू करें, ये इंपॉर्टेंट है, जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। अब इसमें पहले तो हम बेस बताएंगे कि हम इंसुलिन की प्रोडक्शन करना क्यों चाह रहे हैं, फिर हम बताएंगे कि बायोटेक की हेल्प से इंसुलिन बनाने से पहले हम कैसे प्रोड्यूस करते थे इंसुलिन को, और फिर उसके क्या साइड इफेक्ट थे, क्या डिसएडवांटेजेस थी कि हमें जेनेटिक इंजीनियरिंग को यूज करना पड़ा, बायोटेक को यूज करना पड़ा, ठीक है। फिर बायोटेक की हेल्प से हम उसको कैसे बनाएंगे, कैसे कमर्शियलाइज किया गया, इसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम सबसे पहला पार्ट, अ, स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहला पार्ट क्या है, शार्पी शेफर। शार्पी शेफर ये साइंटिस्ट थे 1916 में उन्होंने ये बताया था सबसे पहले कि डायबिटीज क्यों होती है। डायबिटीज क्यों होती है? It is caused by failure of beta cells of islet of pancreas. आपने पढ़ा ही है पैनक्रियाटिक ग्लैंड को, आपने पढ़ा होगा अल्फा सेल होती है, बीटा सेल होती है, गामा डेल्टा पीपी सेल्स होती है। तो ये क्या कह रहा है, डायबिटीज क्यों होती है? जब इस्लेट ऑफ लैंगरहैंस होता है उसके बीटा सेल्स ने अपना काम करना बंद कर दिया, तो due to failure of beta cell of islet, उनकी वजह से क्या हो गया बेटा, डायबिटीज हो जाती है, ठीक है। इसके बाद और साइंटिस्ट आए Banting and Best, Banting and Best, Banting and Best ने 1921 में क्या बताया कि हालांकि इनके साथ एक और साइंटिस्ट इंक्लूडेड था जिसने इसकी हेल्प की, मैक्लियोड, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना है, मैक्लियोड जो था वो भी इनके साथ इंडल्ज था। बैंटिंग, बेस्ट एंड मैक्लियोड, इन्होंने मिलकर के क्या बताया, सबसे पहले इन्होंने डॉग के पैनक्रिया से, इंसुलिन को प्योर फॉर्म में एक्सट्रैक्ट किया। जैसा कि हम बात कर रहे थे डॉग के पैनक्रिया से इंसुलिन को क्या किया बेटा, प्योर फॉर्म में एक्सट्रैक्ट किया और डॉग के इंसुलिन को फिर यूज किया ह्यूमन के लिए। लेकिन उसके हम साइड इफेक्ट आगे देखेंगे, तो ध्यान से सुनना। दो साइंटिफिक कंट्रीब्यूशन यहाँ पे आते हैं। पहला आता है शार्पी एंड शेफर का। शार्पी एंड शेफर में ने 1916 में हमें बताया था कि डायबिटीज क्यों होती है, क्योंकि islet of Langerhans of pancreas की बीटा सेल्स फेल हो जाती हैं, वो अपना काम प्रॉपरली नहीं कर रही हैं। क्यों? क्योंकि वो इंसुलिन की प्रोडक्शन कर रही थी और इंसुलिन के डेफिशिएंसी की वजह से क्या हो जाती है, डायबिटीज हो जाती है। दूसरा साइंटिफिक कंट्रीब्यूशन आया Banting and Best and MacLeod. तो इन्होंने सबसे पहले क्या किया, डॉग के पेनक्रिया से इंसुलिन को एक्सट्रैक्ट आउट किया। डॉग के पेनक्रिया से क्या किया, इंसुलिन को एक्सट्रैक्ट आउट किया। लेकिन जब हमने किसी एनिमल सोर्स के इंसुलिन को ह्यूमन कंजम्पशन के लिए यूज किया तो क्या प्रॉब्लम साम-, सामने आई बेटा, वो प्रॉब्लम हम देख लेते हैं। ड्रॉबैक क्या आई, अब देखें कि इसके ड्रॉबैक क्या आई। जब हमने किसी नॉन ह्यूमन सोर्स का इंसुलिन ह्यूमन के लिए यूज किया तो क्या प्रॉब्लम सामने आई। अब क्योंकि नॉन ह्यूमन सोर्स का इंसुलिन था, डॉग का इंसुलिन था, तो this insulin is slightly different, slightly different from human insulin. ये क्या था बेटा, ह्यूमन इंसुलिन से स्लाइटली डिफरेंट था। अब क्योंकि ये स्लाइटली डिफरेंट था तो कई बार इसको यूज करने से अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट आए। क्या है, अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट आए, ठीक है, सच एज एलर्जीज, जैसे कि एलर्जीज आ गई। तो ये अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट क्यों आए? क्योंकि ये इंसुलिन ह्यूमन इंसुलिन से स्लाइटली डिफरेंट था। ह्यूमन इंसुलिन से क्या था, कुछ पोजीशन पे डिफरेंट था। अब किन पोजीशन पे किस चीज में चेंज था, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा बेटा, इंसुलिन की स्ट्रक्चर को पढ़ना पड़ेगा। तो ध्यान से देखें, क्योंकि स्ट्रक्चर को अगर हम स्टडी करेंगे तभी हम बता पाएँगे कि क्या दिक्कत है, ठीक है। तो ध्यान से देखें, स्ट्रक्चर ऑफ इंसुलिन, इंसुलिन की स्ट्रक्चर कैसी है। तो बेटा ह्यूमन की बॉडी में इंसुलिन जो होता है इनिशियली प्रो इंसुलिन की फॉर्म में होता है।
और जब इसको फंक्शन करना होता है तब ये इंसुलिन की फॉर्म में कन्वर्ट होता है। तो हम पहले स्ट्रक्चर पढ़ेंगे प्रो इंसुलिन की, फिर प्रो इंसुलिन मैच्योर इंसुलिन में कैसे कन्वर्ट होता है, इसके बाद हम ये पढ़ेंगे। तो एक्चुअल में प्रो इंसुलिन क्या होता है? स्टोरेज प्रोडक्ट होता है। मतलब इंसुलिन जो स्टोर होता है वो किसकी फॉर्म में स्टोर होता है? प्रो इंसुलिन की फॉर्म में स्टोर होता है। लेकिन जब इसको एक्ट करना होता है तो उस टाइम पे ये किस फॉर्म में एक्ट करता है बेटा? ये एक्ट करता है इंसुलिन की फॉर्म में। तो पहले हम स्टडी करेंगे प्रो इंसुलिन की स्ट्रक्चर और उसके बाद बेटा हम स्टडी करेंगे मैच्योर इंसुलिन की स्ट्रक्चर, या यूँ कहते हैं सिंपली इंसुलिन की स्ट्रक्चर। तो प्रो इंसुलिन जो है it consist of three polypeptide chain. इसके केस में तीन पॉलीपेप्टाइड चेन होती है बेटा। कितनी पॉलीपेप्टाइड चेन होती है? तीन पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। अब कौन कौन सी होती है ये देखो, कौन कौन सी पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। ए, एक को नाम दिया गया ए चेन, एक को नाम दिया गया बी चेन और एक को नाम दिया गया सी चेन। ए चेन जो थी वो 21 अमाइनो एसिड की बनी थी। कितने अमाइनो एसिड की? 21। बी चेन जो है वो 30 अमाइनो एसिड की बनी है और सी चेन जो है बेटा वो 33 अमाइनो एसिड की बनी हुई है। ए चेन में 21 अमाइनो एसिड है, बी चेन में 30 अमाइनो एसिड है, सी चेन में 33 अमाइनो एसिड है। ठीक है, और ये जो दो पॉलीपेप्टाइड चेन है ए और बी, ए और B, these two polypeptide chain are interconnected by, these are interconnected by two disulfide bridge. ये दो डाइसल्फाइड ब्रिज से आपस में कनेक्टेड है, दो डाइसल्फाइड ब्रिज होंगे और a disulphide bridge also occur in A chain. A chain के अंदर एक इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज भी होता है। ए चेन के अंदर क्या होता है? इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज भी होता है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना, ए चेन में क्या होता है? इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज भी होता है, ये चीज आप ध्यान रखना। और इसके अलावा जो सी पॉलीपेप्टाइड चेन है ये एक एडिशनल पॉलीपेप्टाइड चेन है। जब सी पॉलीपेप्टाइड चेन रिमूव हो जाता है तब आपका क्या बनता है? मैच्योर इंसुलिन बनता है। तो C in chain is removed prior to insulin formation. और ये जो प्रोसेस होता है जिसमें हम सी चेन को रिमूव कराते हैं, ये प्रोसेस कहलाता है बेटा मैच्योरेशन ऑफ इंसुलिन।
तो मैच्योरेशन स्टेप के दौरान सी पॉलीपेप्टाइड चेन रिमूव हो जाता है और प्रो इंसुलिन किसमें कन्वर्ट हो जाता है? इंसुलिन में कन्वर्ट हो जाता है। तो इनकी स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ध्यान से देखना, इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके की होती है। प्रो इंसुलिन की स्ट्रक्चर होती है ऐसी, ये आपका प्रो इंसुलिन है। इसमें हमने यहाँ तक का पार्ट कहा है ए पॉलीपेप्टाइड चेन, ये है आपका ए पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है, ये ए पॉलीपेप्टाइड चेन है। इसके बाद ये है आपका बी पॉलीपेप्टाइड चेन, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये क्या है बेटा? बी पॉलीपेप्टाइड चेन। और बाकी बचा हुआ पार्ट जो बीच का पार्ट है ये क्या है बेटा? सी पॉलीपेप्टाइड चेन। क्या है? सी पॉलीपेप्टाइड चेन। तो थ्योरी में हमने क्या पढ़ा? ए और बी पॉलीपेप्टाइड चेन दो डाइसल्फाइड ब्रिज से कनेक्टेड है। किससे कनेक्टेड है? दो डाइसल्फाइड ब्रिज से कनेक्टेड है, ठीक है। एक हमने पढ़ा कि ए पॉलीपेप्टाइड चेन में इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज है। क्या है? इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज है। तो इसके अंदर हमने दिखा दिया इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज। ये ए पॉलीपेप्टाइड चेन है, ये बी है और ये सी है। अब जब ये मैच्योर इंसुलिन में कन्वर्ट होता है तो क्या होता है? ए पॉलीपेप्टाइड चेन रिमूव ना, सी पॉलीपेप्टाइड चेन रिमूव हो जाता है और आपका सिर्फ क्या बचता है बेटा? ए एंड बी। ये ए पॉलीपेप्टाइड चेन है और ये बी पॉलीपेप्टाइड चेन है, ठीक है। ए पॉलीपेप्टाइड चेन आपका रिमूव हो जाता, सी पॉलीपेप्टाइड चेन आपका रिमूव हो जाता है। ए और बी के बीच में दो डाइसल्फाइड ब्रिज है और एक डाइसल्फाइड ब्रिज ए के अंदर इंटरनल है। तो ये हमें स्ट्रक्चर बतानी है। ये ए पॉलीपेप्टाइड चेन है और ये है बी पॉलीपेप्टाइड चेन। तो ये जो प्रोसेस होता है प्रो इंसुलिन से मैच्योर इंसुलिन का बनना, ये कहलाता है बेटा मैच्योरेशन। कई बार सी पॉलीपेप्टाइड चेन का फंक्शन बोर्ड एग्जाम्स में पूछा गया है, what is the role of C polypeptide chain. तो आप क्या कहोगे, जब तक सी पॉलीपेप्टाइड चेन इंसुलिन में रहता है तब तक वो प्रो इंसुलिन के फॉर्म में रहेगा, लेकिन जैसे ही मैच्योरेशन के दौरान हम सी पॉलीपेप्टाइड चेन को रिमूव करते हैं वो मैच्योर इंसुलिन में कन्वर्ट हो जाता है। एनसीईआरटी ने इस डायग्राम में थोड़ी सी मिस्टेक दी है। क्या मिस्टेक दी है, करेक्ट कर लेना। ये क्या कह रहे हैं, देखो ब्लू कलर को रिप्रेजेंट कर रहा है बी पॉलीपेप्टाइड चेन से। अब देखो इसका मतलब ये क्या है, बी पॉलीपेप्टाइड चेन है क्योंकि ब्लू कलर में है। ये है ग्रीन कलर का पॉलीपेप्टाइड चेन, तो ये है ए पॉलीपेप्टाइड चेन।
अब अकॉर्डिंग टू थ्योरेटिकल पार्ट हमें क्या कहा गया था, ए और बी के बीच में दो इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज है और एक डाइसल्फाइड ब्रिज ए के अंदर होता है, जबकि इसने गलती से किसमें दिखा दिया बेटा, बी में दिखा दिया, तो इसको हटा देना। हालाँकि नीचे वाले डायग्राम में इसने करेक्ट कर दिया है, ग्रीन के अंदर इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज दिया है और ग्रीन किसको डिनोट करता है, ए पेप्टाइड को, तो ए में इंटरनल डाइसल्फाइड ब्रिज दिया है और दो डाइसल्फाइड ब्रिज ए और बी को कनेक्ट करते हैं और ये फ्री सी पेप्टाइड को क्या कर दिया है बेटा, रिलीज कर दिया है। ये डायग्राम भी बोर्ड एग्जाम्स में आया हुआ है। ये डायग्राम किसका है, maturation of pro insulin into insulin. तो ये करेक्शन आप लोग कर लेना, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये तो थी ह्यूमन इंसुलिन की, अ, डिस्कशन। अब हम बात करते हैं नॉन ह्यूमन सोर्स से जो हमें इंसुलिन मिला, किससे मिला, नॉन ह्यूमन सोर्स से। अब जैसे पिग से अगर हम इंसुलिन को आइसोलेट करें तो पिग का इंसुलिन ह्यूमन इंसुलिन से वन पॉइंट पे डिफर करता है, और अगर हम कैटल का इंसुलिन यूज करें तो कैटल का इंसुलिन ह्यूमन के इंसुलिन से थ्री पॉइंट पे डिफर करता है। अब क्योंकि डिफर कर रहे हैं तो बॉडी कुछ हिस्से को क्या रिकॉग्नाइज करेगी फॉरन और इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स देगी। वो रिस्पॉन्स हम चाहते नहीं है लेकिन हमारी बॉडी दे रही है, अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स आ जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है, अगर हम किसी पेशेंट को नॉन ह्यूमन सोर्स का इंसुलिन दे रहे हैं तो कई बार उसकी बॉडी कुछ सेंसिटिव रिएक्शन या साइड इफेक्ट शो करती है। अब क्वेश्चन आता है कि जब उसकी बॉडी साइड इफेक्ट शो कर रही है तो हमें कोई अल्टरनेट सोर्स चाहिए जिसमें हमारे पास अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स ना आए। तो वो अल्टरनेट मेथड क्या है? वो अल्टरनेट मेथड है जेनेटिक इंजीनियरिंग की हेल्प से या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की हेल्प से हम क्या बनाए बेटा, ह्यूमन इंसुलिन बनाए। इसके लिए हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं बेटा, हम इंसुलिन जीन को आइसोलेट करते हैं ह्यूमन जीनोम में से। किसमें से? ह्यूमन जीनोम, जो एक हेल्दी ह्यूमन है जिसकी बॉडी प्रॉपरली फंक्शन कर रही है, मतलब उसका पैनक्रिया, उसकी जो बीटा सेल्स है वो नॉर्मल इंसुलिन की प्रोडक्शन कर रही है, तो उसकी बॉडी के सेल से हम उस जीन को आइसोलेट कर लेंगे जो कि ह्यूमन इंसुलिन की प्रोडक्शन के लिए कोड करता है। अब उस जीन को निकालने के लिए हमने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यूज किया। अब इसको इंसर्ट करने के लिए हम यूज करेंगे प्लाज्मिड वेक्टर। प्लाज्मिड क्यों यूज करें? क्योंकि हमें इंसुलिन की लार्ज प्रोडक्शन चाहिए। अब लार्ज प्रोडक्शन के लिए हमें होस्ट ऐसा चाहिए जो कम टाइम में लार्ज नंबर में मल्टीप्लाई कर ले, तो हम एक बैक्टीरिया को एज ए होस्ट यूज करेंगे। तो अगर हम बैक्टीरिया को एज ए होस्ट यूज कर रहे हैं तो या तो हम बैक्टीरियोफाज यूज करेंगे या प्लाज्मिड।
तो यहाँ पे हमने प्लाज्मिड को एज ए वेक्टर यूज किया। हमने किसी ई कोलाई का प्लाज्मिड निकाला, उसको सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से काटा और फिर लाइगेज की हेल्प से उसको बाइंड करा के हमने क्या बना लिया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। अब हमने कोई और ई कोलाई लिया। अब ये E coli as a host है और वो ई कोलाई किसके तौर पर था, as a donor of vector, उससे हमने वेक्टर लिया था। दोनों ई कोलाई अलग अलग हैं। अब हमने इस ई कोलाई का पहले प्लाज्मिड निकाल दिया, क्योंकि वो प्लाज्मिड कैसा था, नॉर्मल प्लाज्मिड था। हमें वो प्लाज्मिड नहीं चाहिए, हमें तो रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड चाहिए। तो हमने क्या किया, सबसे पहले इस ई कोलाई को प्लाज्मिड फ्री किया। प्लाज्मिड फ्री करने के बाद हमने इसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन कराया, आरडीएनए को इस ई कोलाई सेल में इंसर्ट कराया। तो अगर ये ई कोलाई सेल इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को अपनी बॉडी में एंटर करा लेती है, मतलब ये ट्रांसजेनिक बन जाती है, तो फिर हम इसकी लार्ज स्केल कल्चरिंग करेंगे। और लार्ज स्केल कल्चरिंग, कल्चरिंग के लिए हम क्या यूज करेंगे बेटा, फर्मेंटर यूज करेंगे, मतलब बायोरिएक्टर यूज करेंगे। ठीक है, तो हमने इस ई कोलाई होस्ट को फर्मेंटर में डाला, बायोरिएक्टर में डाला और इसको ग्रो कराया multiple times. Multiple times grow कर गया तो होस्ट का जितना नंबर चाहे हमने मल्टीप्लाई करा लिया। लेकिन अब हमें इससे इंसुलिन आइसोलेट करना है, एक्सट्रैक्ट करना है, किसी प्रोडक्ट को निकालना है, तो हम क्या करेंगे, डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग करें। अब जेनेटिक इंजीनियरिंग को यूज करके हमने ह्यूमन इंसुलिन की प्रोडक्शन कैसे करें। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही थी, अगर हमने सीधा इंसुलिन जीन ले लिया तो प्रॉब्लम क्या आ रही थी, ह्यूमन का जो जीन है वो तो प्रो इंसुलिन के लिए कोड करता है, और फिर जब प्रो इंसुलिन बन जाता है स्टोर तो वो उसी फॉर्म में होता है, तो जो उसको एक्टिव करने के लिए प्रोसेसिंग चाहिए। तो जिसकी बॉडी इंसुलिन को प्रोड्यूस नहीं कर रही थी, मे बी वो उसकी प्रोसेसिंग नहीं कर पा रही हो, क्या पता क्या प्रॉब्लम हो। तो जब हमने जीन डाला तो वो तो प्रो इंसुलिन के फॉर्म में आया, मैच्योर इंसुलिन के फॉर्म में आया नहीं। तो फिर इस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे किया गया, अब हमने ह्यूमन जीन को इंसर्ट करने के बजाय हमने क्या किया, अलग-अलग जीन आइसोलेट किए। ए पॉलीपेप्टाइड के लिए अलग से जीन आइसोलेट किया और बी पॉलीपेप्टाइड के लिए अलग से जीन आइसोलेट किया। और हमने क्या किया बेटा, दो अलग-अलग बैक्टीरियल होस्ट लिए, मतलब ए पॉलीपेप्टाइड के लिए जीन अलग से आइसोलेट कर लिया और बी पॉलीपेप्टाइड के लिए जीन अलग से आइसोलेट कर लिया।
ठीक है, दोनों को आइसोलेट करने के बाद प्लाज्मिड वेक्टर के अंदर इनको इंसर्ट कराया गया और वो प्लाज्मिड वेक्टर हमने लिया, उसके अंदर इसको इंसर्ट कराया, तो हमारे पास क्या आ गया बेटा, रिकॉम्बिनेंट वेक्टर आ गया। अब इस रिकॉम्बिनेंट वेक्टर को हमने अलाउ किया ई कोलाई को इन्फेक्ट करने के लिए, लेकिन कैसा ई कोलाई, जिसके नॉर्मल प्लाज्मिड को हमने रिमूव कर दिया है। अब इसके अंदर रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड एंटर करेगा। कौन सा प्लाज्मिड एंटर करेगा? Recombinant plasmid. तो ये ई कोलाई आपका कैसा बन जाएगा? जेनेटिकली इंजीनियर्ड ई कोलाई। लेकिन हमारे पास दो अलग-अलग जेनेटिकली इंजीनियर्ड ई कोलाई बन गए। कैसे? एक तो ऐसा जो किसकी प्रोडक्शन करेगा, ए पॉलीपेप्टाइड चेन की, और एक ऐसा जो किसकी प्रोडक्शन करेगा, बी पॉलीपेप्टाइड चेन की। तो दोनों की हमने अलग-अलग कल्चरिंग कराई, बायोरिएक्टर में अलग-अलग डाले हमने, तो हमने इसकी भी क्या करा दी, कल्चरिंग करा दी। और कल्चरिंग करा के दोनों पे अलग-अलग हमने डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग कराई, और डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग करा के हमने दोनों, दोनों के दोनों पॉलीपेप्टाइड चेन को अलग-अलग आइसोलेट कर लिया। यहां से हमें ए पॉलीपेप्टाइड चेन मिली और यहां से हमें मिली बी पॉलीपेप्टाइड चेन। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी कि इनको असेंबल किया जाए, क्योंकि जब तक हम इनको असेंबल नहीं करते हैं जब तक आपका इंसुलिन नहीं बनेगा। तो हमने क्या किया, ए और बी पॉलीपेप्टाइड चेन को डाइसल्फाइड ब्रिज से कनेक्ट कर दिया। ये मेजर चैलेंज था बायो, बायोटेक्नोलॉजी के सामने, सबसे बड़ा चैलेंज था। ए और बी पॉलीपेप्टाइड को तो हमने सिंथेसाइज करा लिया था, लेकिन इनको असेंबल करना सबसे बड़ा चैलेंज है बायोटेक्नोलॉजी के सामने। अब इस टेक्निक को यूज करके सबसे पहले जो जेनेटिक इंजीनियरिंग की टेक्नोलॉजी किसने डेवलप की, जेनटेक कंपनी ने। कब बेटा? 1978 में। हालांकि बाद में इस कंपनी ने अपनी टेक्निक को सेल कर दिया और उस टेक्निक को अब किसने परचेज कर लिया, उसको परचेज कर लिया Eli Lilly company. American company थी एली लिली कंपनी। इसने सितंबर 1982 में इसकी टेक्निक को परचेज कर लिया और फिफ्थ जुलाई 1983 में एली लिली कंपनी ने first genetically engineered human insulin को प्रोड्यूस कराया और उसको किस नाम से लॉन्च किया, होमोलिन के नाम से लॉन्च किया। ठीक है, तो पहला जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बनाया गया ह्यूमन कंजम्पशन के लिए वो कौन सा था, होमोलिन। अब क्योंकि ये बनाने के लिए हमने ह्यूमन का ही जीन लिया है तो ये एग्जैक्टली मैच करेगा किससे, ह्यूमन इंसुलिन से, तो कोई भी साइड इफेक्ट यहाँ पे नहीं आएंगे। तो ये थी आज का लेक्चर आपका, और नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टडी करेंगे बेटा जीन थेरेपी। Thank you.